का पहला क्वेश्चन बोल रहा है find the roots of the following quadratic equation by factorization. हमें रूट फाइंड करना है फैक्टराइजेशन मेथड से। क्वेश्चन क्या है कि x square minus three x minus ten equal to zero. तो इसका हम फैक्टर करते हैं, फैक्टर करेंगे तो क्या आएगा एक्स स्क्वायर, क्योंकि मल्टीप्लाई करने पे आना चाहिए टेन और प्लस माइनस करने पे आना चाहिए थ्री, तो minus five x plus two x minus ten equal to zero. X common लेंगे, एक्स माइनस फाइव, यहाँ से कॉमन होगा two x minus five equal to zero. तो एक्स माइनस फाइव दोनों में कॉमन है तो कॉमन ले लेते हैं एक्स माइनस फाइव, ठीक है। तो यहाँ से क्या बचा हमारे पास, हमारे पास बचा एक्स और यहाँ से बचा टू, तो x plus two equal to zero. तो इन दोनों का प्रोडक्ट क्या है, जीरो। तो दो नंबर का प्रोडक्ट जीरो तभी होता है, या तो पहला जीरो है या तो दूसरा जीरो हो। तो अगर x minus five equal to zero होगा तो x की वैल्यू क्या होगी, फाइव, या फिर x प्लस टू जीरो होगा तो x की वैल्यू क्या होगी, माइनस टू। तो हमारे पास x के दो वैल्यू आ गए जिसको पुट करने पे इक्वेशंस का वैल्यू जीरो आ जाएगा। ओके, तो या तो फाइव होगा या तो माइनस टू होगा। तो आप लिख सकते हैं आइदर फाइव और x equal to minus two. तो ये हमारे पास आंसर आ गया। हमें रूट पूछ रहा है तो रूट क्या हुआ, फाइव और two, hence the root. Root क्या होता है, x का वो वैल्यू जिसको इक्वेशंस में रखने पर रिजल्ट जीरो आ जाए, तो उसी को हम रूट बोलते हैं। तो यहां पे हम लिख सकते हैं कि जो हमारा quadratic equation है उसका रूट क्या है, फाइव है और माइनस टू है। तो ऐसा लिख सकते हैं अगर आप चाहे तो। तो ये पहला क्वेश्चन हमारा सॉल्व है। ओके, चलिए क्लियर है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन भी क्या बोल रहा है कि इसका भी फाइंड करना है रूट, लेकिन कौन से मेथड से, फैक्टराइजेशन मेथड से। तो हम इसको भी फैक्टराइज कर देते हैं। अगर इसको फैक्टराइज करेंगे two x square plus x minus six equal to zero को फैक्टराइज करना है तो सबसे पहले इन दोनों को प्रोडक्ट करना होगा, सिक्स इंटू टू ट्वेल्व, यानी मल्टीप्लाई करने पर ट्वेल्व आना चाहिए, माइनस ट्वेल्व, और ऐड और सब्ट्रैक्ट करने पे एक्स आना चाहिए। तो चलिए देखते हैं, plus four x minus three x, four x minus three x equal to x, multiply करो four into three minus twelve, यहाँ से जो कॉमन होगा क्या होगा टू एक्स, तो टू एक्स कॉमन हुआ तो यहाँ ले बचा एक्स, यहाँ से बचा टू, यहाँ से अगर कॉमन लेते हैं माइनस थ्री तो यहाँ से बचा एक्स, यहाँ से बचा टू, एक्स प्लस टू दोनों में कॉमन है, एक्स प्लस टू कॉमन ले लेते हैं तो यहाँ से बचा टू एक्स, यहाँ से बचा minus three equal to zero, यानी एक्स प्लस टू को अगर जीरो रखते हैं तो एक्स का वैल्यू क्या आएगा माइनस टू, और टू एक्स माइनस थ्री को अगर जीरो रखते हैं तो two x equal to three और एक्स का वैल्यू आएगा थ्री बाई टू, यानी एक्स का यहाँ दो वैल्यू आ गया, एक आया माइनस टू और दूसरा आया थ्री बाई टू, तो यही दोनों रूट हुआ। तो बोल सकते हैं कि hence the roots of quadratic equation, the roots of given quadratic equations is minus two and three by two. Okay, clear है? तो ये हमारा आज का क्वेश्चन था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, root two x square plus seven x plus five root two equal to zero. तो ये हमारा को है root two x square plus seven x plus five root two, इसको सॉल्व करते हैं। तो जब इसको सॉल्व करेंगे रूट टू में फाइव रूट टू से अगर प्रोडक्ट करते हैं तो क्या आएगा हमारे पास, चेक कर लो, फाइव टू जा टेन, यानी कि प्रोडक्ट करने पे आना चाहिए क्या, टेन आना चाहिए और प्लस माइनस करने पे सेवन आना चाहिए। क्लियर है? तो देख लो root two x square five plus two seven हो गया, फाइव टू जा टेन हो गया, तो हमारे पास ये रिजल्ट आ गया। ठीक है, तो यहां से हम कॉमन ले सकते हैं x, तो यहां पे क्या बचा, रूट टू बचा, और एक्स स्क्वायर से एक्स कॉमन लिए तो एक्स बचा, यहां से एक्स कॉमन ले लिए ये बच गया फाइव। ओके, और इस कंडीशन में यहां से रूट टू कॉमन लेते हैं तो रूट टू इसमें से अगर कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, रूट टू और एक्स, और यहां से रूट टू ले लेंगे तो ये बचेगा फाइव। ठीक है, क्योंकि टू को हम लिख सकते हैं root two into root two, ऐसे भी लिख सकते हैं। अगर एक रूट टू कॉमन ले लिए तो दूसरा रूट टू बच गया, यही चीज यहां हुआ है। यहां देखेंगे root two x plus five कॉमन ले सकते हैं, इन दोनों में है, तो यहाँ से बचा x और यहाँ से बचा root two equal to zero. तो root two x plus five equal to zero, तो root two x equal to क्या होगा, माइनस फाइव, और x equal to minus five by root two. या फिर x plus root two equal to zero, तो x का वैल्यू क्या होगा, माइनस रूट टू। तो यहाँ पे x के दो वैल्यू आ गए, एक आया minus five by root two और दूसरा आया माइनस रूट टू। ठीक है, हमें पूछा है कि रूट, तो ये दोनों ही रूट हो गए, तो अब लिख सकते हैं कि hence the root of given quadratic equation, equation is minus five by root two and minus root two. Answer. तो हमारे पास रूट पूछ रहा था फैक्टराइजेशन मेथड से, तो यही दो रूट हो गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। ठीक है, इसी तरह से तो यहां पर भी रूट फाइंड करना है फैक्टराइजेशन मेथड से। यहां दो तरीका है, या तो आप चाहें तो इसको आज इजी तौर पे सॉल्व कर ले। सॉल्व कैसे करेंगे, एट से मल्टीप्लाई कर लेंगे। अगर एट से मल्टीप्लाई करेंगे बोथ साइड, इधर भी और इधर ही, एट से क्यों मल्टीप्लाई किए, ताकि जो फ्रैक्शन है वो हट जाए। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो sixteen x square minus eight x plus one equal to zero. इधर से मल्टीप्लाई करने का कोई मतलब नहीं है, जीरो में किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे वो जीरो ही हो जाएगा, या फिर आप एलसीएम लेके सिंपल बना सकते थे। तो ये एक सिंपल सा quadratic equation आ गया, इसको सॉल्व करना है। वन इंटू सिक्सटीन क्या होगा, सिक्सटीन होगा, यानी मल्टीप्लाई करने पे सिक्सटीन आना चाहिए, लेकिन ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे एट आना चाहिए। तो हम क्या कर रहे हैं कि four x square minus four x और minus four x minus eight x minus four into minus four equal to sixteen. तो ये इक्वेशंस आएगा। ठीक है, फोर एक्स कॉमन लेंगे तो क्या आएगा, फोर एक्स माइनस वन, और यहां से कॉमन लिए माइनस वन, तो ये हो गया फोर एक्स, क्योंकि माइनस था तो माइनस कॉमन ले लिया तो फोर एक्स, ये प्लस है माइनस कॉमन लिए तो minus one equal to zero, क्योंकि हमें सेम लाना होता है ताकि फैक्टर लिया जा सके, कॉमन लिया जा सके, सॉरी। तो four x minus one common ले लिए तो यहाँ ले क्या बचा, four x minus one equal to zero. तो four x minus one equal to zero, four x equal to one, x equal to one by four. Same process इधर भी है क्योंकि दोनों डाटा सेम है।
H equal to one by four. H का दो वैल्यू आया लेकिन दोनों वैल्यू सेम आया। हमेशा quadratic equation में दो ही दो वैल्यू आएगा, लेकिन इस कंडीशन में क्या है कि दोनों वैल्यू आया तो दो वैल्यू जरूर है, लेकिन दोनों वैल्यू क्या है, सेम है। तो बोल सकते हैं कि hence roots of quadratic equation are one by four and one by four. Clear है? Quadratic equations का रूट क्या है, वन बाई फोर है, वन बाई फोर है, दोनों दो रूट तो आए दोनों, लेकिन सेम आया, इक्वल आया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चंस पे क्या बोल रहा है, ये भी सेम है, इसमें भी हमें रूट फाइंड करना है फैक्टराइजेशन मेथड से, इसको भी सॉल्व करते हैं। क्या बोल रहा है कि hundred x square minus twenty x plus one equal to zero. One में हंड्रेड से मल्टीप्लाई होगा, हंड्रेड आ गया, मल्टीप्लाई करने पे तो हंड्रेड आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा है, प्लस और माइनस करने पे माइनस ट्वेंटी आना चाहिए। तो हम क्या कर रहे हैं कि hundred x square minus ten x और minus ten x minus twenty x, okay, और माइनस ट्वेंटी एक्स आ रहा है, लेकिन मल्टीप्लाई करो टेन इंटू टेन हंड्रेड, तो टेन एक्स अगर कॉमन लेते हैं तो ten x minus one minus one ten x minus one equal to zero. Ten x minus one common ले लो तो यहाँ से क्या आएगा, टेन एक्स माइनस वन, क्योंकि टेन एक्स माइनस वन ये कॉमन ले लिए हैं तो ये यहाँ आ गया, यहाँ से बचा क्या टेन एक्स, और यहाँ से ten x minus one common ले लिए तो यहाँ ले क्या बचा माइनस वन, ओके। तो ten x minus one equal to zero, ten x equal to one, h equal to one by ten. Second क्या है, ten x minus one equal to zero, ten x equal to one, h equal to one by ten, okay. तो ये दो वैल्यू आ गए हमारे पास, तो ये दोनों रूट हैं, तो लिख सकते हैं hence the roots of given quadratic equation is 1 by 10 and 1 by 10। तो दोनों कंडीशन में इक्वल आया है, दोनों कंडीशन में 1 बाई 10 आया, ओके, समझ में आ रही है।